वास्ते रादे रादे हेलो अब्रीवन, वेल्कम टू आप चनल बायोवर्स ते यूनिवर्स आप बायोजी तो जैसा कि आप सबको पता है कि मैं आपको पेपर सिरीज करा रहे थी तो मैंने BSE 5th semester के Geology का Paper First का एक ही Paper कराया था वो सिरीज फिर से मैंने स्टार्ट की है तो ये आपके Paper First जो है जिसमें आपको Diversity of Non-Core Data and Economic Geology and Parasitology के बारे में पढ़ना है तो उसका आज हम Paper करेंगे देखेंगे कि Previously ये आप पे 2023, 2024 का Paper है इस बारे 2024 में Paper होगा उसमें आपको Help मिलेगे क्योंकि मैं Different-Different Universities के Paper आपके साथ डिसकस कर रहे हूँ तो चलिए Start करते हैं और अगर Paper से आपको किसी भी चीज़ से benefit मिलता है आपको उस चीज़ को आगे जरू Transfer करना चाहिए ताकि बाकी जो आपसे जूनियर्स हैं उनको भी Help मिल सके ठीक है जैसे ये वीडियो आपके लिए Helpful है वैसे ही आपका Paper किसी और के लिए Helpful हो सकता है तो मेरी आपसे यह request है कि आप सुब Telegram का Link दिया ही रहता है description में वहाँ से आप जाके Join जरूर किया, sorry, वहाँ पे Join करके Telegram पे आप जरूर पेपर भेज दिया करें चलिए Start करते हैं, तो BSC 15th semester का जोलोजी है, Paper का नाम तो मैंने बताया है फिर भी एक बार मैं इसे दिखा देती हूँ आपको, Diversity of Non-Credit and Economicology टाइम इसमें इस पेपर में आपको 2 hours का टाइम मिला था, 75 marks का यह पेपर था ठीक है, कुछ instruction दिये हुए हैं कि इसमें attempt करना है सारे questions को आपको, ठीक है जैसा कि इसमें directed है, section A की बात की जाए, तो section A में आपका short answer type question पूछा है चलिए देखते हैं, इस section में आपको सारे question करने compulsory है, ज़रूरी है 9 question number, पूछे गए हैं 5 number के each question है 45, मतलब 75 number में 45 number आपका केवल ये पहला part करी करेंगा, तो मतलब सबसे important इस paper का part है आपका important जो आपका जो first section है, section A है चलिए देखते हैं कि करके, पहला question इसमें पूछा गया है कि binary vision बताना आपको paramecium में तो paramecium में आप सबने reproduction मेंने बहुत अच्छे से पढ़ाया है, इसके तो notes भी आपको मिल जाएंगे telegram पे, notes वहाँ पढ़े हुए है telegram पे paramecium में binary vision, ठीक है, binary vision किस तरीके से होता है और उसमें आपको basically reproduction कई तरीके का होता है उसमें आपको सिर्फ और सिर्फ binary vision यहाँ पे explain करना है with diagram, ठीक है, क्योंकि यहाँ diagram जरूरी हो जाता है, आपके biology में basically diagram बहुत जरूरी है, बिना उसके ना आप समझ पाएंगे और जब आप diagram बनाएंगे तो teacher को भी पर लगेगा कि आप उस चीज़ें आपकी concept clear से, ठीक है, कभी-कभी even ऐसा होता है कि जादी focus diagram पर रहता है कि उसमें diagram है या नहीं, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती जो diagram में ही आप दिखा सकते हैं, सिर्फ written से उसका काम नहीं चलता ठीक है, फिर अगर आगे बात करें तो यहाँ पर दूसरा question पुछा गया है, ओबलीया से, में आपको औलीया और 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 ये दो पढ़ना था, तो ओबलीया का मेडूसा से आपको question पुछा गया है ठीक है, तो मेडूसा आपको औलीया का बनाना पड़ेगा, इसमें alternation of generation पा पाजाते हैं इस मेंकाँ मेडूसा का work के बारे में बताना है कैसे वो श्क्राइल रिप्रोडूक्शन करता है कैसे वो पॉली बनाता है ठीक है तो यह सारी चीजा आपको बतानी है फिर अगर आगे बात awful इस question में मैं देख रहे हूँ इस वाले पेपर में कि चीजे थोड़ी अंदर से पूछी हूँ है ऐसे directly question नहीं पूछा है बाकी उन्वेस्टी में देखती हूँ मैं direct question पूछता लेकिन इस उन्वेस्टी में इस वाले पेपर में direct question नहीं पूछा जैसे अब teenrias onlyum आप सब ने पढ़ाते हूँ नहीं पूछा जो इस के इस कोलक्स होते हैं उसके बारे में आपको बताना रहेगा कि इस कोलक्स में क्या है पार्ट होते हैं अब डी question पूछा as summer के वज़ेस्टी है उसको हम क्या कहते है? Ascariasis कहते हैं तो आपको disease, उस disease के बारे में बताना Ascariasis, disease के बारे में कि क्या होता उसमें, symptoms क्या होता यही सब आप बताएंगे उसमें, ठीक है फिर आपका e-question पुछा Magzilly in Prawn, आप सब को बता है कि Prawn में joint appendices पाए जाते हैं अथो, पोड़ा का member है, तो उसके अंदर appendices तो होंगे अब उसमें, magzilly के बारे में आपको बताना ठीक है, mandible, magzilla, सब कुछ पाए जाता है इसमें आपको इसके magzilly के बारे में बताना ठीक, फिर आगे बात कीज़ें तो hasstate plate, आप सब comment section में बताएंगे अभी तक पढ़ जोगेंगे, hasstate plate किस file में पाय जाता है, यहां पे आपको hasstate plate के बारे में बताना था, ठीक है जी वाला जो question है, इसमें आपको सोचिए यह सबसे जादे carry करने वाला आपका question का paper का part है next question में पुछा है, external structure of pile, pile का external structure आपको बताना है कि उपर यह तरीके से अगर मैं बनाने की कोसिस करूँ, तो यहां पे इसके coiling पाय जाती है, cells पाय जाते है ठीक है, बाहर इनका mouth दिखता है ठीक है, mouth में sensory structures rasping organs पाय जाते हैं, तो आपको इसके external structure के बारे में बताना है, कि किस तरीके से पायला का जो है, यह वाला structure अगर आप देखेंगे, apple की तरह वाला ऐसे वाला है, तो यह structure आपको basically बनाना पड़ेगा, इसके बारे में बताना पड़ेगा, फिर next question पूछा गया termites, जिनकों की दीमक कहते हैं termites के बारे में आपको लिखना है आई वाला question, last question इसका economic importance of silkworm silkworm का economic importance किया है, जैसे उसके कहां-कहां use है, जैसे wools कपड़े बनाने में, सबसे strongest क्या होता है, यह strongest वो धागा होता है आपका ठीक है, और फिर बुनाई में use होता है, बहुत सारे जगों पर इसका use होता है, ठीक है, तो कहां-कहां इसका use होता है, economically यह कैसे हमारे लिए important है, हमारी country की economic को कैसे impact करता है इसके बारे में आपको बताना है, यह मैंने आपको बहुत अच्छे से, यह भी detail में पढ़ा है, इसके notes भी आपको telegram पे मिल जाएंगे previously, section B की बात कीज़े, तो इसमें से केवल आपको एक question attempt करना है, और वो एक question 15 number का होगा, ठीक, मतलब यह long question है, 15 number का question है, मतलब long question है, पहला यह question पूछा गया, what is canal system, तो canal system character है, आपके porifera का, porifera का सबसे अच्छा यही character है, cellular level का organization में पाए जाता है तो spongosil बनता है, spongosil में क्या होते हैं, कई सारे यहां पे आपको austeia देखने को मिल जाएंगे, और एक ausculum जहां से पानी निकलता है, spongosil cavity होती है, coinocyte की line होती है, यही सब आपको पूरा various और various type के canal systems आपको बताने हैं, ठीक है, basically, तीन तरीके के canal system होते हैं, जो मैंने पिछली video बनाई थी, उसमें बताया है, कि कि किस तरीके से इनके canal systems होते हैं, तीन तरीके के canal system पाए जाते हैं, sycon type, scon type, and dragon type, तो वो पूरा आपको यहां पे explain करना पड़ेगा, canal system के बारे में, ठीक है, various type, इसमें किसी एक का नाम नहीं लिए है, कि आपको scon type बनाना है, बताना है, आपको इसमें scon type, scon type, and dragon type, ठीक है, यह तीनों बताना पड़ेगा, ठीक, next question में पूचा गया है, explain the external feature of tiniya, तो tiniya का external feature आपको पता होता है, उपर वाले में, इस कॉलेक्स पुछा, उसको आप क्या करते, explain करते, with help of suitable diagram, अब आपको इहाँ पर suitable diagram भी बताना है, external morphology में कि किस तरीके से, इनमें pseudo segmentation पाया जाता है, इस तरीके से, flattened body होती है, ठीक है, suckers पाया जाते हैं, mouth में, ठीक है, क्योंकि यह endoparasite होते हैं, body में, तो इनके external feature के बारे में आपको पूरा बताना है, ठीक है, क्या क्या part इनके पाया जाते हैं, next question पुछा गया है, write the general characteristic feature of the herodinary, मतलब यहाँ पहने लीटा से question पूछा गया है, leech के बारे में, और इसको classify करना है, order तक, up to order तक इसको classify करना, general character बताना है, feature बताना है, herodinary का, और इसे classify करना है, order तक, ठीक है, आगे अगे अगर मैं बात करूँ, तो यहाँ पर fifth question पुछा गया है, इन सभी में से, आपको बस एक करना रहेगा, जो भी आपको अच्छे से detail में आता हो, उसको कर सकते हैं, describe the life cycle damage, control of sugar cane leaf hopper, pyrella, ठीक है, तो sugar cane leaf hopper, जिसको भी pyrella कहते हैं, उसके life cycle के बारे में, उसके control के बारे में, और damage कैसे करता है, वो उसके बारे में आपको बताना है, section C की बात की जाए, तो यहाँ पर भी आपको एक question ही करना है, 15 marks का यह question है, तो आपके देखे, 45 का उपर वाला, और दो question आपको 15, 15 करना है, तो यह total 30 number कहरी करना, और अगर आपने उपर वाला बहुत अच्छे से कर लिया, तो आपके paper का सबसे scoring part, section A है, बात करेंगे, तो यहाँ पर आपको discuss करना है, walking legs of palumon, यानि कि प्राउन की walking legs, जो हैं, उनकी बारे में आपको यहाँ पर discussion करना है, detail में, with diagram, आपको यहाँ पर diagram बोले या ना बोले, आपको देना पड़ेगा, ठीक है, यह तो सबसे जादे, Echinodermator से सबसे जादे पूछे वाना जो question है, उसका water vascular system, और अगर आपको इसका लारवा पढ़ना होता है, तो लारवा से question बहुत जादे पुछता है, तो ठीक है, यहाँ पर water vascular system आपको बताना है, जो कि उनकी digestion, locomotion, respiration में help करता है, और किस तरीके से नमें structure पा जाते हैं, फूम, आपके, सब कुछ उसमें आप two feet वगएरा, क्या structure किस तरीके से, यह आप देखते हैंगे, इस तरीके से लटके हुए two feet आपको देखने को मिलेंगे, पूरे detail में आपको बताना है, ठीक है, next question है, write an essay on epiculture in India, इंडिया में epiculture पे आपको एक essay लिखना है, ठीक है, तो epiculture मैंने आपको बडिटेल में पढ़ाया है, economic importance वगएरा के साथ, ninth question है, discuss the habit and habitat life cycle and prevention and control of mosquito, तो mosquito में, mosquito की habit and habitat कहां पाया जाते हैं, उनकी life cycle कैसी होती है, और उनको कैसे prevent किया जा सकता है, और control किया जा सकता है, इसके बाएं मैं आपको discuss करना था, ठीक है, तो ये पूरे paper में मैंने आपको जैसा की बताया, non-cord data का paper है, इसमें basically जादे question आपके non-cord data से ही पूछा गया, ठीक है, मैंने जहां तक analyze किया है, diversity of non-cord data से जादे पूछा गया है, economic biology से, comparatively थोड़ा कम question पूछा गया है, तो diversity आपका काफी बड़ा part है भी, मुझे लगता है, इनकी paper में parasytology से तो question पूछे ही नहीं गया है, इस university में, ठीक है, गुधी, बग वगएरा के बारे में आपको पढ़ना, ट्राइपने, सोमा के बारे में पढ़ना है, तो जहां पूछा जाएगा, वहाँ पे करना होगा, तो आज का paper, hopefully आपको समझ में आया होगा, अगर कोई चीज समझ में नहीं आती है, तो आप comment section में, टेलिग्राम चैनल पे, Instagram पे, कहीं पे भी message करके,